हेलो गाइस, कैसे हैं? I hope अच्छे होंगे। तो हमारे पास एक देख सकते हैं सैमसंग का गैलेक्सी M31 है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये काफ़ी टाइम से Hang on logo है और रिस्टार्ट भी हो रहा है, मतलब रिस्टार्ट या Hang on logo problem है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं गाइस। तो इसका हम सोल्यूशन करने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। ये Samsung M31 आप देख सकते हैं यहाँ पे स्टक Hang on logo, ये फ़ोन अभी पैक है और ये इसका बैक पैनल है, जैसा कि मैं यहाँ पे दिखा दूँ। तो ये काफ़ी टाइम से Hang on logo है। मैं थोड़ी देर और वेट करके आपको दिखा देता हूँ कि क्या एक्चुअल में ये Hang on logo है कि नहीं। बाकी ये देख सकते हैं गाइस, तो हम इसका एंडलेस सोल्यूशन करेंगे, जो भी हो सकता है इसके प्रॉब्लम को हम सोल्यूशन करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और अगर हमारे चैनल में आप नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें, जिससे हमारे नए नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा गाइस। तो चलिए देखते हैं फटाफट इसको हम क्या चीज़ कर सकते हैं। फाइनली इसका सोल्यूशन देखेंगे। अगर ये ऑटो रिस्टार्ट भी हो रहा था, बेसिकली पहले ये रिस्टार्ट हो रहा था, रिस्टार्ट होते होते ये एम थर्टी लोगो पे स्टक हो गया गाइस। तो चलिए हम इसके प्रॉब्लम को सोल्यूशन करते हैं, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो फाइनली जैसे कि आप देख सकते हैं गाइस, तो हमने इसका यहाँ पे डुअल टेकर इसका रिवॉल्व करना होता है, जैसा कि मैं आपको यहाँ दिखा दूँ। फुल वीडियो नहीं है क्योंकि वीडियो आपने काफ़ी सारी देखी हुई है निकालते हुए लगाते हुए, क्योंकि हमारे वीडियो में भी डला हुआ है। आप हमारे चैनल में जाकर के इसका फुल प्रोसेस अच्छे से देख सकते हैं गाइस। पर फिलहाल यहाँ पे मेरा जो दिखाने का मोटिव था कि जो इसका सोल्यूशन है गाइस, आप एक बार इसमें सॉफ्टवेयर कर लो। और इसमें आपको क्या करना है गाइस, जो मैं यहाँ पे आपको इस वीडियो के थ्रू मैसेज देना चाहता हूँ, इस वीडियो के थ्रू मैसेज ये है गाइस कि इसके आसपास पहले आप कहीं शॉर्टिंग चेक कर लो, डीसी से लगा करके आप उसमें वोल्टेज चेक कर लो, कहीं शॉर्टिंग वगैरह तो नहीं है। तो जब मैंने चेक किया तो यहाँ पे कोई भी शॉर्टिंग वगैरह नहीं थी, क्योंकि मैं सिंगल हैंड से हाथ से बना रहा हूँ। फिर मैंने इसका डुअल टेकर को खोल दिया है। अब इसका डुअल टेकर का भी सारा प्रोसीजर मैं यहाँ पे करूँगा और छोटे छोटे शॉर्ट्स आपको दिखाऊँगा रिबॉलिंग करके और क्लीनिंग करके, क्योंकि रिबॉलिंग क्लीनिंग के बहुत बड़ी वीडियो हो जाती है, इसलिए मैंने इसको बहुत सारी वीडियो बड़ी नहीं बनाई है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो मैंने यहाँ पे इसको निकाल दिया है, जस्ट अभी निकाला है। यहाँ पे आप देख सकते हैं सीपीयू और इसका ये बोर्ड। तो चलिए ठीक है, ऐसे ही बने रहे कंटिन्यू, तो हम आपको और भी आगे का प्रोसेस हम दिखाते हैं कि सक्सेस होता है कि नहीं। तो गाइज़ हमने फाइनली इसको सब कुछ क्लीन कर दिया है, इसके रैम को भी और इसके ऊपर के हिस्से को भी मैंने यहाँ पे क्लीन कर दिया, सब कुछ यहाँ पे क्लीन कर दिया। अब बचा इसमें रिबॉलिंग, क्योंकि देखिए मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूँ गाइज़, ये वीडियो बनाने का पर्पज़ ये था कि आपको दिखाना कि हमें करना है कि नहीं करना है, क्योंकि गाइज़ और आपको पूरा प्रोसेस देखना है तो मेरे वीडियो में काफ़ी वीडियो में डाला हुआ है प्रॉपर डुअल टेकर कैसे क्लीन करना है, कैसे निकालना है, प्रॉपर उसके ऊपर भी वीडियो है। बाकी और भी कई फ़ोनों पे एम फिफ्टी, ए फिफ्टी सब पे हमारा वीडियो डाला हुआ है। तो ये वीडियो उतना लेंदी और इतना लंबा नहीं गाइस। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लीन कर दिया। अब इसको रिवॉल्व करेंगे, रिवॉल्व करने के बाद लगाएंगे और लगाने के बाद फिर आपको हम दिखाएंगे डीसी की रीडिंग की ये एक्चुअल में ऑन होता है कि नहीं होता है गाइस।
तो गाइज़ ये देखिए मैंने यहाँ पे प्रॉपर इसको रिवॉल्व कर दिया है, क्लीन करके सारा कुछ यहाँ पे रिवॉल्व कर दिया है। अब इसको हम लगाएंगे, सीपीयू को फिक्स करेंगे। सीपीयू को फिक्स करने के बाद हम रीडिंग चेक करेंगे एक बार, रीडिंग भी आपको यहाँ पे बता देंगे। सारा कुछ देख सकते हैं यहाँ पे हमने इसको कम्प्लीटली रिवॉल्व कर दिया है गाइस। अब उसके बाद इसको हम करेंगे फिक्स। तो चलिए वीडियो में ऐसे ही आप बने रहें और वीडियो आप लास्ट तक देखें ज़रूर कि मैं इसका पूरा एक्सपीरियंस आपको बताने वाला हूँ।
तो गाइस फाइनली सेट ऑन हो चुका है, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो इसका परफेक्ट सोल्यूशन यही है, एक बार आप फ्लैश करके चेक कर लो, फ्लैश करने से नहीं होता है तो जनरली इसका जो 70% प्रॉब्लम होता है इसका सीपीयू और सीपीयू रैम को आपको रिवॉल्व ही करना पड़ेगा। तो फाइनली ये फ़ोन ऑन हो चुका है। अगर आपको ट्रिक अच्छा लगा हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइए, क्योंकि मैंने शॉर्ट वीडियो बनाई थी, बहुत लॉन्ग वीडियो नहीं बनाई है। काफ़ी मेरे चैनल पर वीडियो पड़ी हुई है कि कैसे डुअल टेकर पर काम करना है। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो, अभी तक के लिए thank you so much guys.